दिन भर 30 मई रविवार, सभी सुनने वालों को संदीप सोनी का नमस्कार। मोदी सरकार के सात साल पूरे हुए, कांग्रेस ने बीजेपी सरकार को देश के लिए हानिकारक बताया।
चौपट सरकार, बेरोजगारी अपरंपार, कमर तोड़ महंगाई की मार, लगातार गरीब की जिंदगी पर वार।
मन की बात में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, भारत का आत्मविश्वास बढ़ गया है।
जब भारत राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दों पर समझौता नहीं करता, जब हमारी सेनाओं की ताकत बढ़ती है, तो हमें लगता है हम सही रास्ते पर हैं।
कोरोना को लेकर कोताही के आरोपों के बीच राष्ट्रपति को हटाने के लिए ब्राजील में लोग सड़कों पर उतरे और वियतनाम में मिला कोरोना वायरस का नया वैरिएंट जो हवा के जरिए तेजी से फैलता है। सब विस्तार से। स्वागत अभिनंदन हमारे तमाम श्रोताओं का। इस कार्यक्रम को अब से कुछ देर पहले घर से रिकॉर्ड किया गया है। केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार ने आज अपने सात साल पूरे कर लिए हैं। इस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार के लिए आज का दिन बड़ा खास है। इस मौके पर भारतीय जनता पार्टी जहां अपनी सरकार की उपलब्धियां गिना रही है, वहीं विपक्षी दल खासतौर पर कांग्रेस कांग्रेस पार्टी ये बता रही है कि मोदी सरकार कहां-कहां नाकाम रही है। प्रधानमंत्री मोदी ने आज अपनी मन की बात भी कही है, सुनेंगे उसे भी, लेकिन पहले सुनिए कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने मोदी सरकार पर किस तरह हमला बोला है।
सात साल से दिए हैं अनगिनत घाव, जो अब पककर नासूर बन गए हैं। सात सालों से चौपट सरकार, बेरोजगारी अपरंपार, सात सालों से कमर तोड़ महंगाई की मार, लगातार गरीब की जिंदगी पर वार, धरती पुत्र किसान पर सत्ता का प्रहार, अर्थव्यवस्था का कर दिया बंटाधार, सीमा पर अभी भी बाकी है प्रतिकार, इसीलिए कि मोदी सरकार देश के लिए हानिकारक है।
ये थे कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात कार्यक्रम के दौरान कहा कि भारत का आत्मविश्वास पहले से कहीं अधिक बढ़ चुका है और भारत अब किसी के दबाव में काम नहीं करता है।
इन सात वर्षों में जो कुछ भी उपलब्धि रही है वो देश की रही है, देशवासियों की रही है। कितने ही राष्ट्रीय गौरव के क्षण हमने इन वर्षों में साथ मिलकर अनुभव किए हैं। जब हम ये देखते हैं कि अब भारत दूसरे देशों की सोच और उनके दबाव में नहीं, अपने संकल्प से चलता है, तो हम सबको गर्व होता है। जब हम देखते हैं कि अब भारत अपने खिलाफ साजिश करने वालों को मुंहतोड़ जवाब देता है, तो हमारा आत्मविश्वास और बढ़ता है। जब भारत राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दों पर समझौता नहीं करता, जब हमारी सेनाओं की ताकत बढ़ती है, तो हमें लगता है कि हाँ, हम सही रास्ते पर हैं।
प्रधानमंत्री मोदी ने कोरोना संकट के बारे में कहा कि महामारी का ये दौर हमारे धैर्य की सीमा का इम्तिहान है। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी को हराना हमारी सबसे पहली प्राथमिकता है। मोदी सरकार के सात वर्ष पूरे होने पर अर्थशास्त्री रितिका खेड़ा ने बीबीसी हिंदी से बातचीत में अच्छे दिनों का वादा याद दिलाते हुए कहा कि अच्छे दिन तो आए हैं, लेकिन सबके लिए नहीं।
एक वर्ग है जिसके लिए शायद अच्छे दिन आए हैं, लेकिन वो वर्ग देश का केवल एक या दो या पांच प्रतिशत है जो ऊपर के लोग हैं। जो बाकी के लोग हैं उनके लिए खास फर्क नहीं पड़ा है आर्थिक रूप से।
अर्थशास्त्री रितिका खेड़ा से अलग राय रखते हुए प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्व सदस्य जगदीश शेट्टीगर ने बीबीसी से बातचीत में कहा कि माहौल बेहतर हो रहा था, लेकिन बाद के घटनाक्रम से तस्वीर बदल गई।
अच्छे दिन का मतलब वो ग्राउंड लेवल में क्या है, वो जो आम आदमी अपना जीवन में क्या हुआ, तो माहौल तो अच्छा हुआ, मगर उसका बाद जो स्लो डाउन शुरू हुआ, अगले साल 7.4 हो गया, उसका बाद 6.7 और अल्टीमेटली जो 4.2 अभी जो साल खत्म हुआ वहां तो रिसेशन हुआ।
ये थे प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्व सदस्य जगदीश शेट्टीगर। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी बढ़ती महंगाई के मुद्दे पर केंद्र सरकार को आज आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि पेट्रोल के लगातार बढ़ते दाम आम जनता को बुरी तरह प्रभावित कर रहे हैं। अशोक गहलोत ने कहा कि कई राज्यों में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये प्रति लीटर से भी ज़्यादा हो गई है, जिसकी वजह से लोग काफ़ी परेशान हो रहे हैं। ये तो हुई बात उस तेल की जो ज़मीन के नीचे से निकलता है। पता नहीं आप में से कितने श्रोताओं ने इस बात पर गौर किया है कि सरसों का तेल बहुत महंगा हो चुका है। आज मन की बात में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कोरोना महामारी के बीच इस बार देश में अच्छी फसल हुई है और कई जगहों पर किसानों को सरसों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य से भी ज़्यादा पैसा मिला है।
इस महामारी में भी हमारे किसानों ने रिकॉर्ड उत्पादन किया है। किसानों ने रिकॉर्ड उत्पादन किया तो इस बार देश ने रिकॉर्ड फसल खरीदी भी की है। इस बार कई जगहों पर तो सरसों के लिए किसानों को एमएसपी से भी ज्यादा भाव मिला है।
प्रधानमंत्री मोदी की ये बात सच है कि इस बार सरसों की बहुत बढ़िया पैदावार हुई और बाजार में किसानों को इसकी अच्छी कीमत भी मिली, लेकिन इसके बाद भी सरसों का तेल महंगा हुआ। खुदरा बाजार में एक लीटर सरसों तेल की कीमत 50 से 60 फीसद तक बढ़ गई है। लेकिन ऐसा क्यों हुआ? बीबीसी संवाददाता दिलनवाज पाशा ने इस संबंध में कई किसानों, सरसों तेल के व्यापारियों और कृषि विशेषज्ञों से बात की है। उनकी रिपोर्ट सुनिए मानसी दास से।
उत्तर प्रदेश के अमरोहा के रहने वाले किसान साजिद हुसैन ने मार्च में 400 किलो सरसों 4200 रुपए प्रति क्विंटल के रेट से बेची। वो कहते हैं कि उन्हें अंदाजा नहीं था कि एक महीने में इसके दाम लगभग दोगुने हो जाएंगे, नहीं तो वो इसे स्टॉक कर लेते। मुजफ्फरनगर के किसान सुभाष सिंह ने अपनी फसल को घर में ही स्टॉक करके रखा। उन्होंने एक ऑनलाइन पोर्टल पर अपनी सरसों का भाव सात हजार रुपए प्रति क्विंटल रखा है। वो कहते हैं, अभी दाम और बढ़ेंगे। अमरोहा में कोल्हू चलाने वाले आकिब कहते हैं, हमने ना तो कभी इतनी महंगी सरसों खरीदी है और ना ही कभी इतना महंगा तेल बेचा है, लेकिन सरसों के दाम बढ़ क्यों रहे हैं? पिछले 45 सालों से सरसों के तेल का कारोबार कर रहे घनश्याम खंडेलवाल मानते हैं कि इसके पीछे कहीं न कहीं सरकार की मंशा है। कृषि विशेषज्ञ देवेंद्र शर्मा मानते हैं कि भारत में खाद्य तेलों के दाम बढ़ने के पीछे एक बड़ा कारण कहीं न कहीं भारत सरकार का मलेशिया से पाम ऑयल के आयात पर सख्त होना भी है। वो कहते हैं, जब मलेशिया ने कश्मीर के ऊपर टिप्पणी की तब भारत ने मलेशिया से पाम ऑयल के इंपोर्ट को फ्री लिस्ट से निकालकर रेस्ट्रिक्टेड लिस्ट में रख दिया। भारत अधिकतर पाम ऑयल मलेशिया से ही इंपोर्ट करता है, लेकिन अब भारत का मलेशिया से आयात लगभग जीरो हो गया है। इसका सीधा असर भारत के खाद्य तेल बाजार पर हुआ है। श्रोताओं को बता दें कि भारत ने बीते साल जनवरी में मलेशिया से रिफाइंड पाम ऑयल के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसके बाद भारत ने नेपाल, इंडोनेशिया और बांग्लादेश से लाखों टन रिफाइंड पाम ऑयल आयात करने के लिए लाइसेंस जारी किए। इसके बाद मई में पड़ोसी देशों से ड्यूटी फ्री शिपमेंट में कमी लाने के लिए भारत सरकार ने उनतालीस तेल आयात लाइसेंस सस्पेंड कर दिए। इसका असर नेपाल से होने वाले तेल आयात पर पड़ा। बाद में भारत ने मलेशिया से पाम ऑयल के आयात पर लगी रोक तो हटाई, लेकिन इस साल फरवरी में जारी सरकारी आंकड़ों के अनुसार देश में पाम ऑयल के कुल आयात में 27 फीसदी तक कमी आई है। देवेंद्र शर्मा कहते हैं कि भारत सरकार ने सितंबर 2020 में सरसों के तेल में किसी और खाद्य तेल की मिलावट को भी प्रतिबंधित कर दिया था, यानी सरसों के तेल में किसी और तेल की मिलावट को रोक दिया गया। इससे भी सरसों के तेल के दाम बढ़े। देवेंद्र शर्मा कहते हैं, सरसों के तेल की ब्लेंडिंग प्रतिबंधित करने से भारत में पाम ऑयल का इंपोर्ट कम हुआ। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी तेल के दाम ऐतिहासिक ऊंचाई पर हैं। इसकी एक वजह चीन में बढ़ी मांग भी है। विश्लेषक और इंडस्ट्री से जुड़े लोग मानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कमोडिटी ट्रेडिंग बढ़ी है, जिसका असर भी खाद्य तेल के दामों पर हुआ है।
रिपोर्ट सुना रही थी मानसी दास।
श्रोताओं की अक्सर ये शिकायत होती है कि हम उनका नाम कार्यक्रम में शामिल नहीं करते, तो आज मैंने कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा श्रोताओं को कार्यक्रम में शामिल किया जाए। अफसर खान चंदौली उत्तर प्रदेश से, विशाल शर्मा दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल से, नंदलाल यादव नेपाल से, पवन तनय पटना से, दुर्गेश यादव सोनू चेन्नई से सुन रहे हैं हमें, विक्रम कुमार मांझी कोलकाता से, जितेंद्र सिंह इटावा उत्तर प्रदेश से, विजय नाश्ते पुणे महाराष्ट्र से, मोहम्मद रिजवानुल्लाह सिवान बिहार से, रामप्रकाश खदाव भोपालगढ़ राजस्थान से हमसे जुड़े हुए हैं। इसके अलावा गोवर्धन सिंह बाड़मेर राजस्थान से, फिरदौस सलमानी उत्तराखंड में ऊधम सिंह नगर से, मोहम्मद नौशाद अली दोहा कतर से और आई के तिवारी शहडोल जिला मध्य प्रदेश से हमें सुन रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि पूरे भारत में कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए जून महीने में वैक्सीन की करीब 12 करोड़ डोज उपलब्ध कराई जाएंगी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक बयान जारी करके जानकारी दी है कि मई महीने के लिए वैक्सीन की लगभग 8 करोड़ डोज मुहैया कराई गई है। दोनों महीनों के आंकड़ों को देखें तो मई के मुकाबले जून महीने के लिए वैक्सीन के 4 करोड़ डोज ज़्यादा देने की बात कही गई है। किस राज्य को कितनी वैक्सीन मिलती है और किस आधार पर मिलती है, स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसके बारे में भी जानकारी दी है। बयान में कहा गया है कि भारत सरकार राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को वैक्सीन का आवंटन कई मानकों के आधार पर करती है, जैसे कि वहां की आबादी कितनी है, वैक्सीन की खपत कितनी है और कितनी वैक्सीन बर्बाद हो रही है, यानी कितनी वैक्सीन का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। इस बीच 24 घंटे के दौरान भारत में कोरोना संक्रमण से 3,460 लोगों ने दम तोड़ा है। 24 घंटे के दौरान कोरोना संक्रमण के एक लाख पैंसठ हजार पाँच सौ तिरपन नए मामलों का पता चला है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक भारत में अब तक 21 करोड़ 20 लाख से ज़्यादा लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई जा चुकी है। पहले कोरोना से लड़िए, अपनी और अपनों की जान बचाने की पुरजोर कोशिश करिए और जब जान ना बचे तो मृत्यु प्रमाण पत्र में मौत की वजह कोरोना लिखवाने के लिए जद्दोजहद कीजिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की, जहां मृत्यु प्रमाण पत्र पर कोरोना नहीं लिखने की वजह से पीड़ित परिवारों को वो लाभ नहीं मिल पा रहे हैं जो कोरोना से हुई मौत के मामले में सरकारी घोषणाओं के हिसाब से मिलने चाहिए। भोपाल से शूर नियाजी की रिपोर्ट।
हनुशीष डहरिया सत्रह साल के हैं और उन्होंने पिछले माह अपने माँ बाप दोनों को कोरोना की वजह से खो दिया है। पिता गिरीश कुमार डहरिया एलआईसी एजेंट थे तो मां डॉक्टर दिव्या डहरिया सिवनी के पीजी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर। पिता की मौत एक निजी अस्पताल में भोपाल में हुई, वहीं मां ने कोरोना की वजह से जिला चिकित्सालय बैतूल में दम तोड़ दिया।
अस्पताल वालों ने पिता की मौत का कारण कोरोना लिखा, लेकिन नगर निगम ने जो मृत्यु प्रमाण पत्र जारी किया उसमें कोरोना से मृत्यु का जिक्र नहीं है। वहीं मां भी कोरोना वार्ड में भर्ती थीं, लेकिन सरकारी अस्पताल वाले कोरोना लिखकर नहीं देना चाहते हैं। हनुशीष डहरिया ने बताया,
सत्रह अप्रैल 2021 को मैंने मेरी मम्मी को एडमिट किया जिला चिकित्सालय बैतूल में। तो वहाँ पर हमने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट थे जो हमारे हमारे पास थी रिपोर्ट पॉजिटिव की एंटीजन और जो भी रिपोर्ट थी हमारे पास वो हमने जमा करवा दिया। तो उन्होंने वो देख के उन्हें कोविड वार्ड में भर्ती करवाया, उन्हें ऑक्सीजन लगी, कोविड वार्ड में भर्ती किया और तीन दिन तक उनका कोविड का इलाज चला। उन्नीस अप्रैल 2021 को शाम साढ़े पाँच बजे उनकी मृत्यु हो गई। अब वो वहाँ के सी एम एच ओ से हमने जब उनके डेथ सर्टिफिकेट मांगा कि आप हमें कोरोना सर्टिफिकेट लिख के दे दीजिए, तो वो अब ये बोल रहे हैं कि आप प्रूफ कीजिए कि आपकी मम्मी कोरोना पॉजिटिव, और वो तीन दिन तक कोविड वार्ड में भर्ती रही, उन्हें ऑक्सीजन लगा रहा, उनका पूरा ट्रीटमेंट कोविड का चला।
कुछ इसी तरह का मामला भोपाल के महेंद्र कुमार नामदेव का है, जो मध्य प्रदेश विद्युत मंडल में जूनियर इंजीनियर के पद पर थे। उनकी मौत 7 मई को शहर के ग्रीन सिटी हॉस्पिटल में हुई। अस्पताल ने लिख कर दिया, लेकिन नगर निगम से जारी होने वाले मृत्यु प्रमाण पत्र में उनकी मौत का कारण कोरोना नहीं लिखा गया। उनके छोटे भाई रजनीश नामदेव ने बताया,
इनको जो नगर निगम से जो सर्टिफिकेट मिला, डेथ सर्टिफिकेट, इसमें सिर्फ मृत्यु का उल्लेख है, किस कारणवश मृत्यु हुई ये उल्लेख नहीं। जबकि शासकीय सेवाओं में कहीं भी जरूरत पड़ेगी तो वो सर्टिफिकेट अपन कहीं लगाते हैं तो इसमें कहाँ से मेंशन होगा कि ये कोरोना से होगी। सरकारी बहुत सारी स्कीम्स गवर्नमेंट ने घोषणाएं तो करी, अब क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो आगे देखते हैं।
लेकिन सरकार इस बात से इनकार कर रही है कि कोई ऐसा आदेश दिया गया हो कि मृत्यु प्रमाण पत्र में कोरोना न लिखा जाए। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कहा,
नहीं, ऐसा तो कहीं कोई प्रकरण नहीं है। जैसा सरकार का आपने पक्ष जाना तो मैं यही है, सरकार का स्पष्ट मत है, जिसकी भी मृत्यु हुई है वो दुर्भाग्यपूर्ण है और जो भी एक्चुअल कारण है वो लिखे जाए। तो स्पष्ट पक्ष है कि किसी बात को ना छुपाना है और ना किसी को हाइड करना, ना हमारे ऐसे निर्देश है, ना ऐसी मंशा है। जो एक्चुअल है वो लिखाएगा।
प्रदेश में ऐसे सैकड़ों परिवार हैं जो इस कोशिश में लगे हैं कि उनके परिजनों की मौत का कारण कोरोना लिखा जाए। मध्य प्रदेश सरकार ने 20 मई को घोषणा की थी कि जिन लोगों की मौत कोरोना से हुई उनके परिवार को एक-एक लाख रुपए की आर्थिक मदद दी जाएगी। वहीं सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की मौत कोरोना से होने पर 5 लाख रुपए भी देने की घोषणा की है। इसके साथ ही दिवंगत कर्मचारी के परिवार के एक पात्र सदस्य को अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। लेकिन मृत्यु प्रमाण पत्र में कोरोना नहीं लिखे जाने की वजह से यह सब लोग इससे वंचित हो जाएंगे। Shurah Niazi, BBC news, Bhopal.
और अब बात उस तस्वीर की जो बीते दिनों काफ़ी चर्चा में रही। यास तूफान के बाद समीक्षा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 मई को पश्चिम बंगाल और ओडिशा का दौरा किया। लेकिन प्रधानमंत्री की ओर से कलाईकुंडा में आयोजित की गई समीक्षा बैठक में ममता बनर्जी शामिल नहीं हुई। इसके बाद पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने वो फोटो ट्वीट किया जिसमें प्रधानमंत्री की बाईं तरफ की कुर्सियां खाली थीं। ममता बनर्जी पर आरोप है कि वो इस मीटिंग में शामिल नहीं हुई। उन्होंने नरेंद्र मोदी को 30 मिनट इंतजार करवाया और एक रिपोर्ट देकर चली गईं। क्या है ये पूरा मामला, बता रहे हैं बीबीसी संवाददाता शुभम किशोर अपनी इस रिपोर्ट में।
पीएम मोदी द्वारा बुलाई गई बैठक में ममता बनर्जी के देर से पहुँचने और दस्तावेज सौंपने के बाद कथित तौर पर उनके तुरंत निकल जाने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। केंद्र ने इस वाक्य के बाद पश्चिम बंगाल के मुख्य सचिव अल्पन बंदोपाध्याय को दिल्ली बुला लिया है। कुछ दिन पहले ही बंदोपाध्याय को केंद्र ने एक्सटेंशन दिया था। ममता बनर्जी ने उन्हें रिलीज करने को लेकर अभी कुछ नहीं कहा है और आदेश को रद्द करने की मांग की है। पश्चिम बंगाल के वरिष्ठ पत्रकार प्रभाकर मणि तिवारी ने बीबीसी को बताया कि टीएमसी सूत्रों का कहना है कि ममता इस मामले में कानूनी सलाह ले सकती हैं। बीजेपी के नेताओं ने ममता पर प्रोटोकॉल तोड़ने और पीएम के अपमान के आरोप लगाए हैं। हालाँकि ममता बनर्जी ने इन आरोपों से इनकार किया है।
It's a political vendetta. I thought since you are touching the land of Bengal, we reached Kalaikunda in time in the interest of the state. And for state, whatever I can do for Bengal people, I have a special interest for that.
लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आधिकारिक मुलाकात पर संशय कैसे है। बीजेपी का कहना है कि पीएम को इंतजार करना पड़ा और ममता का कहना है कि उन्होंने इजाजत ली थी। दोनों में विरोधाभास है। पीएम और सीएम के बीच किसी मीटिंग को लेकर ऐसा विरोधाभास आम नहीं है। दोनों की तरफ से समय रहते जानकारियां एक दूसरे को दी जाती हैं, हर एक मिनट का शेड्यूल तैयार किया जाता है। लेकिन ममता का आरोप है कि मीटिंग का स्वरूप बदल दिया गया और ये मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के बीच की बैठक नहीं थी, इसलिए उनके मीटिंग में न जाने को लेकर विवाद नहीं होना चाहिए। पत्रकार प्रभाकर मणि तिवारी कहते हैं कि अगर ये सीएम और पीएम के बीच की मुलाकात नहीं थी तो पहले भी मुख्यमंत्री ऐसी मीटिंग छोड़ते रहे हैं। खुद पीएम मोदी ने भी सीएम रहते ऐसा किया है। लेकिन इस बार के घटनाक्रम के कारण ममता पर बीजेपी राजनीति करने और पीएम के अपमान का आरोप लगा रही है। गृह मंत्री अमित शाह ने ट्वीट कर लिखा कि दीदी ने लोगों की भलाई के ऊपर अपनी जिद को रखा, उनका रवैया यही दिखाता है। लेकिन राजनीति के आरोप पीएम पर भी लग रहे हैं। बीबीसी से बात करते हुए पत्रकार प्रभाकर मणि तिवारी कहते हैं कि टीएमसी के कुछ सूत्रों के मुताबिक उस मीटिंग में बीजेपी विधायक शुभेंदु अधिकारी को भी न्योता दिया गया था। ममता को जब ये पता चला तो उन्होंने मीटिंग में जाने से इनकार कर दिया। ममता ने अपनी सफाई में भी इस बात का जिक्र किया है कि राज्यपाल, केंद्रीय मंत्रियों और विपक्ष के नेताओं का नाम जोड़ने से मीटिंग सीएम और पीएम के बीच की नहीं रही।
हालाँकि उन्होंने खुलकर शुभेंदु अधिकारी के खिलाफ कुछ नहीं बोला। हालाँकि शुभेंदु अधिकारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ममता पर झूठ बोलने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा, वो खुद को बंगाल की ही नहीं, पूरे देश की सीएम मानती हैं। इसके पहले भी शुभेंदु ने कुछ तस्वीरें ट्वीट कर लिखा था कि पीएम बाढ़, तूफान जैसी आपदाओं के समय उन मुख्यमंत्रियों से मिल चुके हैं जो एनडीए के नहीं हैं। किसी ने भी ममता दीदी की तरह बर्ताव नहीं किया। बीजेपी ममता पर पीएम के अपमान का आरोप लगा रही है, लेकिन सीएम रहते हुए मोदी भी प्रधानमंत्री के साथ मीटिंग से गैर हाजिर रह चुके हैं। साल 2013 में मुजफ्फरनगर दंगों के बाद मनमोहन सिंह ने नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल की मीटिंग बुलाई थी, जिसमें तब गुजरात के सीएम नरेंद्र मोदी ने हिस्सा नहीं लिया था। बीजेपी के छत्तीसगढ़ के तत्कालीन सीएम रमन सिंह भी इस मीटिंग में नहीं पहुँचे थे। तब नरेंद्र मोदी को भी काफी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था। मुंबई हमले के दौरान नरेंद्र मोदी पर भी ऐसी ही राजनीति करने के आरोप लगे थे। 28 नवंबर को जब सुरक्षा बलों की कार्रवाई चल रही थी, नरेंद्र मोदी ने मुंबई के होटल ओबरॉय के पास एक प्रेस वार्ता को संबोधित कर मनमोहन सिंह की आलोचना की थी। वहीं उन्होंने मारे गए जवानों के परिवारों के लिए आर्थिक मदद का ऐलान भी किया था। मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद भी कई मौकों पर राज्य के मुख्यमंत्रियों के साथ विवाद हो चुके हैं। 23 अप्रैल को नरेंद्र मोदी के साथ मीटिंग को दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने लाइव कर दिया था, जिस पर नरेंद्र मोदी ने आपत्ति जताई थी। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने नरेंद्र मोदी से फोन पर बातचीत के बाद ट्विटर पर लिखा था कि प्रधानमंत्री जी ने फोन किया, उन्होंने सिर्फ अपने मन की बात की, बेहतर होता यदि वो काम की बात करते और सुनते। इससे पहले ममता भी आरोप लगा चुकी हैं कि कोरोना महामारी पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ हुई बैठक में कई मुख्यमंत्रियों को बोलने का मौका नहीं दिया गया था। उन्होंने इसे अपमानजनक बताया था।
रिपोर्ट सुना रहे थे शुभम किशोर। कोरोना संक्रमण के बीच विदेशों से भी मिली जुली खबरें आ रही हैं, जिनमें कहीं राहत की बात नजर आती है तो कहीं खतरे की चेतावनी सुनाई पड़ती है, मसलन सऊदी अरब और वियतनाम। पहले बात सऊदी अरब की। सऊदी अरब ने 11 देशों पर लगाया गया यात्रा प्रतिबंध हटा दिया है। सऊदी अरब का कहना है कि जिन देशों से यात्रा प्रतिबंध हटाया गया है, उन देशों में महामारी के मौजूदा हालात को देखते हुए यह फैसला किया गया है। सऊदी अरब के मुताबिक ये वो देश हैं जहां कोरोना संक्रमण अब नियंत्रण में है। ये 11 देश हैं: संयुक्त अरब अमीरात, Germany, America, Ireland, Italy, पुर्तगाल, ब्रिटेन, स्वीडन, स्विट्जरलैंड, फ्रांस और जापान। हालाँकि इन देशों से आने वाले लोगों को अभी भी क्वारंटीन यानी बाकी लोगों से अलग थलग रहना होगा। यात्रा प्रतिबंधों का हटना अगर राहत की बात है तो वियतनाम से आ रही खबर निश्चित तौर पर चिंता का विषय है।
वियतनाम में कोरोना वायरस का एक ऐसा वैरिएंट पाया गया है जो भारत और ब्रिटेन में पहले पाए गए वेरिएंट्स का मिला जुला रूप है। वियतनाम के अधिकारियों का दावा है कि ये वैरिएंट हवा के ज़रिए तेज़ी से फैलता है। वियतनाम का ये भी कहना है कि कोरोना का ये नया वैरिएंट बहुत ही खतरनाक है क्योंकि इसमें वायरस हमेशा अपना रूप बदलता रहता है, यानी लगातार म्यूटेट करता रहता है। लैटिन अमरीकी देश ब्राज़ील में लोग अपने राष्ट्रपति से नाराज़ हैं। लोगों का मानना है कि उनके राष्ट्रपति ने कोरोना से निपटने में कोताही बरती, जिसका खामियाजा ब्राज़ील के लोगों को भुगतना पड़ा। लोग इतने नाराज़ हैं कि राष्ट्रपति को हटाने की मांग के साथ प्रदर्शन कर रहे हैं। बीबीसी हिंदी डॉट कॉम की खबर सुनिए गुरप्रीत सैनी से।
ब्राजील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो के खिलाफ देश भर में कोविड 19 संकट के प्रबंधन को लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। ब्राजील की राजधानी ब्रासीलिया में कांग्रेस के सामने हजारों प्रदर्शनकारी इकट्ठा हुए और उन्होंने राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लगाने के साथ पर्याप्त वैक्सीन की मांग की। ब्राजील में रियो डी जेनेरो समेत कई अन्य बड़े शहरों में विरोध प्रदर्शन हुए हैं। कोरोना महामारी से निपटने में सरकार का जो रुख रहा, उससे बोल्सोनारो की लोकप्रियता कम हुई है। ब्राजील में कोरोना से अब तक चार लाख साठ हजार लोगों की जान गई है। अमेरिका के बाद सबसे ज्यादा मौतें यहीं हुई हैं। ब्राजील दुनिया का तीसरा देश है जहां कोरोना के सबसे ज्यादा एक करोड़ साठ लाख मामलों का पता चला है। ब्राजील की विपक्षी पार्टियों, ट्रेड यूनियन और सामाजिक आंदोलनकारियों का कहना है कि बोल्सोनारो ने महामारी को गंभीरता से नहीं लिया और वो इसे लेकर बेपरवाह रहे हैं। जब ब्राजील में कोरोना संक्रमण के मामले बढ़े तो यहाँ स्वास्थ्य सेवाएं बुरी तरह ध्वस्त हो गईं। धुर दक्षिणपंथी राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो लगातार कोरोना के कारण लॉकडाउन लगाने का विरोध करते रहे हैं। वो तर्क देते रहे कि लॉकडाउन से मुल्क की अर्थव्यवस्था चौपट हो जाएगी। राष्ट्रपति कहते रहे कि जितना नुकसान कोरोना नहीं पहुंचाएगा, उससे ज्यादा नुकसान लॉकडाउन से होगा। बोल्सोनारो ने लोगों से ये भी कहा कि वो शिकायत करना बंद करें। लेकिन विरोध के स्वर बंद नहीं हुए। ब्रासीलिया में प्रदर्शनकारियों ने राष्ट्रपति का एक विशाल पुतला लेकर मार्च किया। उनके हाथों में विरोध की तख्तियां थीं, जिन पर बोल्सोनारो के खिलाफ महाभियोग लाने की मांग की गई थी। इसके अलावा पर्याप्त वैक्सीन और आपातकालीन वित्तीय मदद देने से जुड़ी मांगें भी तख्तियों पर लिखी हुई थीं। प्रदर्शनकारियों ने मूल निवासियों की बेहतर सुरक्षा और अमेज़न में पेड़ों की कटाई बंद करने की भी मांग की। हेसिफी में पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर रबर की गोलियां और आंसू गैस के गोले छोड़े। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यहां प्रदर्शनकारी सड़क बंद करने की कोशिश कर रहे थे। कई शहरों में प्रदर्शनकारी हजारों प्रतीकात्मक क्रॉस लेकर निकले और उन्होंने महामारी में मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी है।
रिपोर्ट सुना रही थी गुरप्रीत सैनी। और अब पाकिस्तान से वुसतुल्लाह खान की साप्ताहिक डायरी आ पहुँची है।
पत्रकारों से मुताल्लिक़ जानी मानी अंतर्राष्ट्रीय संस्था रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के अनुसार वर्ष 2020 में भी भारत और पाकिस्तान के दरमियान सख्त मुकाबला रहा कि कौन सा देश मीडिया के लिए ज़्यादा कड़ा है। 173 देशों की रैंकिंग में भारत 142वें और पाकिस्तान 145वें नंबर पे है, यानी दोनों देशों के बीच सिर्फ तीन पॉइंट्स का फ़र्क है। मगर सिर्फ तीन दर्जे आगे पीछे होने का कारण ये है कि भारत में पत्रकारों पे कुछ समय पहले तक स्थानीय गुटों, नेताओं और माफियाओं की ओर से ज़्यादा दबाव था। पिछले सात वर्ष से ये काम केंद्रीय सत्तारूढ़ पार्टी से जुड़े लोगों, संस्थाओं, प्रादेशिक सरकारों और आईटी के भक्तों ने संभाल लिया है। पत्रकारिता की टेढ़ी खीर सीधा करने के लिए कानून, पुलिस और शासन प्रबंध का इस्तेमाल पहले से ज़्यादा हो गया है। यानी धमकी और दबाव से काम ना चले तो पर्चों का बोझ लादते चले जाओ, छान फटक के नाम पे किसी भी विभाग को पीछे लगा दो। एक दिन गरीब पत्रकार समझ ही लेगा कि दरिया में रहना है तो मगरमच्छ से बैर नहीं चलेगा। पाकिस्तान में भी मीडिया के वॉच डॉग का मुंह छीके से बांधने के लिए पिछले तीन वर्ष से यही मॉडल अपनाया जा रहा है, मगर इसमें एक परिवर्तन ऐसा आया है जिसके कारण Pakistan freedom of press index में तीन पॉइंट्स आगे है। अगरचे पाकिस्तान में भी भारत की तरह देश की सुरक्षा खतरे में डालने पे किसी भी बदतमीज़ पत्रकार के ख़िलाफ़ एफआईआर कटती है, नामालूम नंबरों से धमकीदार फ़ोन आते हैं, अखबार और चैनल मालिकान पे मुसलसल दबाव भी डाला जाता है, मगर पत्रकार तब भी सीधा ना हो तो फिर किसी दिन एक काले शीशों वाली गाड़ी उसे सड़क या घर से डंडा डोली करके ले जाती है। कुछ को कुछ दिन रख के छोड़ दिया जाता है, कुछ को थोड़ा बहुत घुमा फिरा के दो चार चपेड़े मार के किसी वीराने में उतार दिया जाता है और कुछ को ज़्यादा दिनों तक मेहमान बना के रखा जाता है। जब वो वापस आते हैं तो उनका बकबकी सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका होता है। एफआईआर कट भी जाए तो नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ कटती है। जज अगर लत्ते भी लेना चाहे तो ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस कर्मचारियों के ही कान खींच सकता है। आज तक ना तो कोई पत्रकारों को पीटने या उचकने वाला उठाई गिरा हाथ आया और ना ही हत्यारा। अलबत्ता सरकार हर बार सीने पे हाथ मार के कहती है बस चंद दिनों की बात है, हर तरफ जाल फैला दिया है, मुजरिम आज कल में ज़रूर पकड़ा जाएगा इंशाअल्लाह।
और फिर सोशल मीडिया और टीवी चैनलों पे कुछ देशभक्त एंकर्स ये सवाल उठाना शुरू कर देते हैं कि हो सकता है पत्रकार के घर में ढाठा बांध के कूद के उसकी डंडों, बंदूक के बटों और नोकीले जूतों से ठुकाई करने वाले उस लड़के के भाई हों जिसको पत्रकार ने कभी छेड़ा या तंग किया हो या आजकल कर रहा हो। मुमकिन है पत्रकार ने किसी ब्याज खोर से उधार लिया हो और वापस ना करने के कारण पिट गया हो। हो सकता है दिन दिहाड़े गायब होने वाला पत्रकार अफगानिस्तान की सैर को चला गया हो या रास्ते में डाकुओं के हत्थे चढ़ गया हो, इत्यादि इत्यादि। हालात अब ये हैं कि लोग पुराने वक्त याद करते हैं जब कम से कम ये मालूम होता था कि पत्रकार को पुलिस ने उठाया है या कोई गुप्तचर एजेंसी पूछताछ के लिए ले गई है। घर वालों को ये इत्मीनान होता था कि उनका बच्चा किसी की कैद में भी हो पर उसका पकड़ा जाना सरकारी रिकॉर्ड पे है। अब ऐसा कोई तकल्लुफ़ नहीं, मारा भी जाता है और रोने भी नहीं दिया जाता। जिसकी पिटाई या अपहरण की ज़्यादा विरोधी चर्चा होती है वो वापस आ जाता है, नहीं चर्चा होती वापस नहीं आता। मगर पिछले हफ्ते बीबीसी के प्रोग्राम हार्ड टॉक को इंटरव्यू देते हुए सूचना मंत्री फवाद चौधरी के इस बयान से दिल की ढारस बंधी है कि मीडिया को जितनी आज़ादी इमरान सरकार ने दी है पहले कभी नहीं मिली। कुछ दिल जले फवाद चौधरी के इस दावे पे उन्हें जली कटी सुना रहे हैं, मगर ये नहीं सोचते कि दुनिया का कौन सा ऐसा सूचना मंत्री है जो ये कहे कि उसके देश में मीडिया जकड़ा हुआ है।
ये थे वुसतुल्लाह खान और इसके साथ ही दिन भर को यहीं देंगे विराम। कार्यक्रम का तकनीकी पक्ष संभाला रविशंकर कुमार ने। संदीप सोनी को अब दीजिए इजाज़त। शुभ रात्रि।